किसी भी competitive exam में basically दो type के questions होते हैं एक होते हैं आपके conceptual questions और दुसरे होते हैं आपके factual questions यानि कि facts, numbers, most common, history वो सारे कितना भी frustrating हो बट ये सारे questions आपको word to word याद रखने ही पड़ेंगे क्योंकि जितना आपके conceptual questions matter करते हैं उतना ही या उससे भी ज्यादा ये questions भी matter करते हैं रेंक लाने के लिए उपर से ये तो rocker marks है, अगर आता है तो 2 second में tick and 4 marks plus ज्यादा सोतना या logic लगाने की बात नहीं होती है यही questions आपको extra head देते, because majority of the students के लिए सारे questions बहुत ही ज्यादा difficult होते हैं रट्टे बाजी वाले अगर आपने सही कर लिए तो आप competition में directly top कर लोगे and similarly यही questions आपने अगर गलत कर लिए तो आप direct competition से out हो जाओगे इसलिए आपको important topics के एक एक word को याद रखना पड़ता है कितना भी difficult हो, रट्टे बाजी मारनी पड़े लेकिन वो आपको याद रखना ही पड़ेगा and वो भी ऐसे कि MC की solve करते time पे सिर्फ 20 या 30 second में आप उसको tick कर दो क्योंकि आपको उतना ही time मिलता है एक exam में एक MC की solve करना में, अगर दिमाग में पड़ा है तो सही परना गलत, कुछ techniques है जिसके वज़े से आप ये सारी चीजों को थोड़ा आसंद बना सकते हो, भले ही रट्टा तो मारना ही पड़ेगा, याद तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यार दिया और इस वन अप दे बेस्ट और मोस्ट अप्रिशेटेड वीडियो अन इस चेनल बट कुछ कुछ स्टुडेंस ने ये भी पूछा कि सर ये तो conceptual topics के लिए ठीक है बट factual topics like micro, physics, pharma, उन सब के लिए क्या करे तो उस टाइम पर भी मैंने बताया था कि ये टेकनिक आप किसी भी topic पर apply कर सकते हो क्योंकि आप जो भी पढ़ते हो वो सब कुछ real life में exist करता है आपका काम जस्ट वो link बनाना है ये रट्टा बाजी वाले questions में भी वो टेकनिक कैसे apply करनी है वो मैं आपको किसी वार दिन बढ़िया example के साथ बताऊंगा आज बात करते हैं ऐसी एक वासम टेकनिक की जिसकी वज़े से आपको रट्टा बाजी से बिल्कुल ही मुक्ती मिल जाएगी और जिससे मैंने ऐसी ऐसी चीज़े याद रखी थी कि आप अगर पचास बर में पटलो फिर भी बूल जाओगे बट मुझे अगर आधी रात को भी उठा के पूछ लोगे तो भी मैं एक सेकन्ड में जवाब दे दूँगा और प्रैक्टिकली तभी वाल इंडिया रैंक टू तक पहुचा था जब आपके पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा क्वेस्चन सही हो जाएंगे तब आप आप अटमाटिकली वाल इंडिया रैंक वन ले आओगे माइक्रो बायोलोजी MBBS का एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बहुत सारे रट्टे बाजी है और मैं जब सेकंड एर में था तब ऐसा ही एक टॉपिक हर बार गलत होता था और वो था टीनिया सोलियम और सजैनाटा का डिफरेंस और उसमें भी ये पूरे टेबल से सिर्फ तीन चार लाइन्स ही थी जो इंपोर्टन थी जो याद रखनी के आवश्यक्ता थी अब आप पुझोगे कि सर आपको कैसे पता चला कि सिर्फ ये तीनचा लाइन्स से याद रखनी है बाकी सब छोड़ देना है तो भया यही लाइन्स में से हर अल्टरनेट मोक टेस्ट में क्वेस्चन साते रहते थे कि कि किसका इंटर्मिडेट होस्ट पीग है या फिर सोलियम का इंटर्मिडेट होस्ट क्या है किसकी लेंथ शॉर्ट है और किसकी लेंथ लॉंग है कौन ज्यादा सिवियर डिसिस करता है या फिर सब कंबाइन करके ये सेम तिंचा लाइन्स आप्शन में होती थी एंड एक सही या गलत टीक करना होता था तो ऐसे फ्रिक्वेंटली मोग टेस्ट देने से ये पता चलता है कि कौन से टॉपिक्स इंपोर्टन है और वो टॉपिक में भी कितनी लाइन्स इंपोर्टन है जितने ज्यादा मोग टेस्ट, रिसेंट पेपर एंड ये सब सॉल करोगे उतना ज्यादा आइडियाज आएंगे कि अच्छा ऐसे ऐसे क्वेस्टन्स पूछते है ये ये कॉमन टॉपिक्स है जो रिपिट होते रहते है ये ये कॉमन क्वेस्टन्स है जो रिपिट होते रहते है हाला कि questions अब चैदा repeat नहीं होते है बढ़ topics तो 100% repeat होते ही है या ऐसे करना होता है smart work और मेरी channel ऐसे videos से भरी पड़ी है जो आपके life change कर देंगे देख लेना सारी की सारी videos आज ही subscribe करके किसी भी computer exam में सब कुछ पढ़ने के बिलकुल भी आवश्यक्ता नहीं होती है हाँ important topics भी इतने है जो आप ठिक से नहीं पढ़ोगे तो वो भी नहीं हो पाएंगे लेकिन वो पूरी book या syllabus की compare में सिर्फ 20% ही होते है अब उतना तो बढ़ना पढ़ेगा ना अब इंडिया में top करना है तो यार हाँ तो अब ये जो table है जो मेरो के pulse में दिया हुआ है वो मैं हर बार इतने अच्छे से पढ़के जाता था लेकिन हर बार mixed up हो जाता था कि किसका host peak था, किसका cow था, कौन लंबा था, कौन चोटा था फिर मैंने ये technique अपनाई और आज तक निंद में से भी उठा के अगर कोई मुझे पूछ ले तो भी मैं एक second में बता दूंगा although मैंने दो साल से वो चीज पढ़ी नहीं है फिर भी बहुत ही simple method है हो सकता है आप लोग भी करते हो छोटी मोटी चीजों में बट मैं आपको पूरे topic पर apply करना सिखाऊंगा and वो technique है cross connection in that what I do is I attach all factual things to any related things which I am familiar with चलो example के साथ थोड़ा simplify करके देता हूँ इसी table को देखते है tinia tinia दोनों में same है तो वो word में नहीं पकड़ूंगा but different क्या है एक में है solium and एक में है सजाईनाटा तो मैं इन दो words को पकड़ूंगा solium का host है pig अब pig बहुत ही गंदा होता है so मैंने cross relate किया solium को किसी गंदी चीज के साथ and उसमें भी गंदी चीज ऐसी होनी चाहिए जो याद आए नाम देखते ही वरना फिर उसको याद रखने के लिए और रट्टा बाजी हो जाएगी तो वह ऐसे निकालो जो नाम में ही हो and वो है sol पेर का तलिया sol अपना बहुत ही गंदा होता है and similarly pig भी गंदा होता है तो अब मुझे याद रहा गया कि sol जहां पर भी आता है यानि sol and यानि pig अब सजयनाटा का मुझे याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है वो आटमेटिक काव ही बचेगा तब से मुझे याद है अभी तक कि sol याम का होश्ट था पीग and so सजयनाटा का था काव and similarly solium is equal to sol is equal to pig is equal to pork and बाकी बचा उसका सजयनाटा is equal to cow is equal to beef डेफिनिटिव होश्ट सब में human ही होता है चाहे टिनिया हो या और कोई except तीन ऐसे परासाइट से जिसमें human intermediate होश्ट है वो आपको पता ही होगा नहीं है तो देख लेना so definitive होश्ट तो याद रखने की ज़िवरत नहीं है अब next point है कौनसे डिसीज हो सकते है दोनों से तो again same cheese pig बहुत गंदी चीज है and so उसके eggs भी more infectious होंगे and so उसके diseases भी ज्यादा होंगे ज्यादा यह नहीं सजाइनाटा की गंपर में ज्यादा so सजाइनाटा करता है सिर्फ tiniasis बड़ solium यानि soul यानि गंदी चीज यानि pig यानि worst चीज so infectious eggs and सब कुछ मिला के इतनी बकवास चीज है यह solium कि only tiniasis नहीं करेगा साथ में 60 sarcosis भी करेगा अब 60 sarcosis क्या है वो आपको पता होना चाहिए and उसको याद रखने के भी techniques है जो किसी और वीडियो में बताऊंगा बाकी x के बाकी के points दोनों में same है इसलिए याद रखने की जरूरत नहीं है and इसलिए उसके बारे में कोई questions भी नहीं बन सकता अब आते है second point पर length तो sodium की length short है and सजयनाटा के long तो अब मैं नाम में से cross related कर लूँगा sodium के नाम में है 6 words and सजयनाटा के नाम में है 8 words so sodium की length short and सजयनाटा के long बस इतना ही याद रखना होता है competitive exams में exact length याद ना हो तो भी आपको option तो rule out हो ही जाएंगे and अगर exact length याद भी रखनी है तो भी roughly याद रख लो जैसे solium छोटा है तो उसकी length है 2 to 5 meter and सजयनाटा की है उसकी 3 गुना यानि 6 to 10 meter and same for lateral processes छोटू solium के है 5-10 and सजयनाटा की है triple यानि 15 to 30 that's it यह exact length पुछते नहीं है बट पुछे तो भी अब आपको याद रह गया and अगर याद नहीं रहता है तो भी बाकी के options आप rule out करके पता लगा लोगे कि length वाला options सही है या गलत maybe अभी आपको इतना believe ना होता हो बट ऐसे prepare करके आप जब mock test या MC के solve करोगे उस topic के तब आपको guaranteed results मिलेंगे चाहे physics के equations हो या pharmac के drugs आप rocket marks gain करके easily competition में stand out हो जाओगे इसी topic को आप 5 दिन या 5 months के बाद याद करके देखना and I bet इसके बाद इनके host या length में आपको lifetime को confusion नहीं होगा and आप भी मेरी तरह हती रात को नींद से उठकर भी सही टिक कर दोगे लोग पुछते हैं कि इतने बड़े सिले बस की एक एक line कैसे याद रह सकती है तो भईया एक एक line याद रखने के जरूरत भी नहीं होती है रटे बाजे वाली चीज़ों को भी अगर ऐसे conceptual बनाके cross connect करके दिमग में imagine कर लेते हो तो lifetime वो याद रह जाता है and ऐसे ही just उपर उपर से ही detail में याद ना रखने के बावजुद smartly questions सही करते हैं toppers I know ये कोई नई चीज नहीं है आप भी शायद ऐसे या किसी और तरीके से याद रखते होंगे बट मैंने तो मेरी technique proof के साथ आपको पूरे topic पर apply करके दिखाई बाकी अभी तक आपने इस series का episode 1 नहीं देखा है तो देख लेना अभी के अभी उसमें मैंने एक conceptual जो को याद रखने की एक awesome technique बताई है यहाँ पर आजाएगा वीडियो literally आपके thousands of powers से हो जाएंगे वरना ये वीडियो देखो जो केस के साथ related है बार बार मेरे वीडियो उसको देखना आ लेगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नए वीडियो में और भी स्यदा एनर्जी के साथ